नमस्ते दोस्तों, Indian Council of Medical Research ICMR, जो कि भारत की अपेक्स साइंटिफिक मेडिकल बॉडी है, they have come out with guidelines of कि क्या आपने खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, बचपन में क्या खाना है, प्रेगनेंसी में क्या खाना है, बुढ़ापे में क्या खाना है। एंड मुझे ऐसा डॉक्यूमेंट देख के बहुत खुशी हुई क्योंकि ये एक बहुत ही ज़रूरी डॉक्यूमेंट था India के लिए और तेरह साल बाद उन्होंने Guidelines अपडेट की हैं। इससे पिछली Guidelines जो आई थी 2011 में आई थी। सो, आज 2011 से अब तक साइंटिफिक माहौल इतना चेंज हुआ है, हमें इतनी नई बातें पता चली हैं, तो आई एम वेरी हैप्पी कि उन्होंने बहुत ही अच्छे से अपडेट की हैं ये सब Guidelines. एंड इस चैनल को देखने वाले, Cardiac Second Opinion चैनल देखने वाले लोगों को जो भी मैं Guidelines सिखाता रहा हूँ कि भाई क्या खाओ क्या नहीं खाओ, उससे ये कैसे मैच करता है, जो हम कह रहे थे ये उसी के अनुसार बोल रहे हैं या कुछ और बोल रहे हैं, अगर ये आपको जानना हो तो वीडियो पूरा देखिएगा। जैसा आप जानते होंगे, मैं doctor Mahesh Wadhwani, I am founder of the site called W W W dot Cardiac Second Opinion dot com. और इस साइट पर भी जितनी भी हम ओपिनियन देते हैं that is guidelines based, like American Heart Association and European Cardiological Society की Guidelines के बेसिस पर ही हम हमेशा रिकमेंड करते हैं कि आपने प्रोसीजर कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए, या आपका ट्रीटमेंट सही दिशा में जा रहा है कि नहीं दिशा, अलग गलत दिशा में जा रहा है। सो, uh, मेरी एक फाउंडेशन भी है, not for profit foundation called Uniheal Heart Care Foundation. इस फाउंडेशन से हम पैसे इकट्ठे करते हैं गरीब बच्चों के दिल के ऑपरेशन करने के लिए। So for anybody who wants to donate to our foundation, इस क्यू आर कोड को आप स्कैन करके डोनेट कर सकते हैं। Now coming back to the topic, ICMR ने इतने सालों बाद एक डॉक्यूमेंट लाया है विच इज़ वेरी हार्टनिंग। इस डॉक्यूमेंट में क्लैरिटी के साथ में सत्रह अलग-अलग Guidelines दी गई हैं। तो इन सत्रह Guidelines में क्या है एंड उन सत्रह Guidelines में हमारे Cardiac Second Opinion वाले दर्शकों के लिए क्या नया है, I will tell you. So first and foremost जो वो कह रहे हैं वो हर किसी के लिए है वैसे भी, कि आप वाइड स्पेक्ट्रम का खाना खाइए। खाना कोई भी मोनोटोनस नहीं होना चाहिए, खाना ऐसा होना चाहिए जो बहुत वेराइटी ऑफ फूड्स को मिला के बैलेंस डाइट बने। That is a simple intuitive point. But at the same time for pregnancy and breast feeding में आपको एक्स्ट्रा प्रोविजन करना है। That is again intuitive. This is the second guideline. Third guideline, very important guideline, छः महीने से बच्चे तक, छः महीने के पैदा होने के बाद तक बच्चे को केवल ब्रेस्ट फीडिंग करना है। I think ये लोग भी जानते होंगे आप अभी तक के लिए, पर अगर नहीं जानते हैं तो बच्चे के पैदा होने के बाद में छः महीने तक ब्रेस्ट फीडिंग के अलावा कुछ भी नहीं देना है, पानी भी नहीं देना है। ये आई एम श्योर टीवी पे भी एडवर्टाइजमेंट चलती रहती हैं। बट मोर इम्पॉर्टेंटली बच्चों के लिए उन्होंने जो हमारा व्यू था अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे हों कि शुगर पे मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और साथ ही साथ बच्चों में क्या करें कि बच्चों को हार्ट की प्रॉब्लम भविष्य में ना आए, जब वो बड़े हों ना आए, उसके लिए मैंने सबसे ज़्यादा एम्फेसिस एक चीज़ पे दिया हुआ था कि बच्चों को शुगर नहीं खिलाएं। एज ए डिस्क्लोजर, मैंने अपने बेटे को भी जब तक वो तीन साल का नहीं हुआ था शुगर ऑफर ही नहीं की थी। जब स्कूल जाने लगा बच्चा तब मजबूरी थी क्योंकि दूसरे बच्चों को देखता था वो शुगर खाता था। मेरे बेटे को भी तीन साल की उम्र तक मैंने शुगर नहीं दी। And ICMR has very clearly said now to avoid sugar in any child below two years of age. मैं तो कहूँगा कि किसी भी इंसान ने ज़िंदगी भर शुगर अवॉइड करनी चाहिए, बट वो इम्प्रैक्टिकल हो जाता है। बट जो भी है, दो साल के बच्चों तक तो जब आप पूरा कंट्रोल कर सकते हो वो क्या खाते हैं, शुगर ज़रा सा भी उनको ना दें। ICMR भी यही कह रहा है जैसा कि हमने कहा था। तो शुगर पे एम्फेसिस के अलावा जो बच्चों के लिए उन्होंने मेनली बातें कही थी कि बच्चों में जो भी एक्टिविटी होती है या सिकनेस के पीरियड्स आते हैं या फिर ग्रोथ स्पर्ट्स के पीरियड आते हैं, जब बच्चे की हाइट अचानक से बढ़ना शुरू हुई, उन पीरियड्स को ध्यान में रखते हुए भी खाने के लिए एक डिटेल चार्ट उन्होंने दिया है। वो आप चार्ट देख सकते हैं, मैं बहुत डिटेल में उस समय नहीं जाऊंगा, अदरवाइज ये टॉक बहुत लंबी हो जाएगी। But I am very happy कि अवेयर बनाने के लिए उन्होंने ऐसे चार्ट्स इशू किए हैं जो कि पहले नहीं होते थे। पीडियाट्रिक बॉडीज़ करती थी, बट एक सिंगल ICMR ने जो अच्छे से चार्ट्स दिए हैं, दे आर वेरी गुड। एक यूनिक चीज़ जो इस बार मुझे लगी कि उन्होंने एक नया पिरामिड का कॉन्सेप्ट लाया है। नॉर्मली अगर हम India में देखें तो अधिकतर लोग कैसे खाना खाते हैं, सबसे बड़ा पोर्शन होता है रोटी या चावल का। रोटी और चावल दो मेन ग्रेन्स हैं हमारे यहाँ पे, एंड सबसे ज़्यादा उपयोग होता है रोटी और चावल का। फिर इसके ऊपर दाल, सांभर या जो भी और चीज़ें ऊपर से डालनी होती हैं होती हैं। तो टिपिकली जो पिरामिड बनता है, पिरामिड का मतलब क्या कि पिरामिड के बेस में है वो सबसे ज़्यादा अमाउंट है, उसके बाद थोड़ा कम अमाउंट है, फिर कम अमाउंट है, और जो टॉप पे है वो बहुत ही कम खाने वाली चीज़ें हैं, पर खा सकते हैं, अच्छी हैं, हेल्दी हैं, वैसी वाली चीज़ें हैं। सो पिरामिड का बेस इन्होंने चेंज कर दिया है। पहले रोटी और चावल ये सबसे कॉमनली खाए जाने वाले ग्रेन्स हुआ करते थे। इस बार इन्होंने जो पिरामिड किया है इसमें सबसे ज़्यादा weightage 400 gram has been given to vegetables and fruits. So अगर आप सब्जी और फल 400 ग्राम रोज खाते हैं, जिसमें से कि एटलीस्ट 50 ग्राम के आसपास फल हों, तो that is healthy they are saying. और उसके ऊपर का जो स्लैब है that they have made it to जो भी ये दालें, सीरियल्स, सीरियल्स मतलब अनाज, जो भी गेहूं और चावल भी हैं वो, और वैसे ही दूसरे टाइप के जो कि मिलेट्स होते हैं, तो मिलेट्स, सीरियल्स और लेग्यूम्स, दालें, सब मिला के उन्होंने उस पिरामिड में लेके आए। That is very very important and that उन सब का ड्राई वेट लगभग 250 ग्राम।
आ, होता है। तो 250 ग्राम तक के मिलेट्स और व्हीट और राइस और दालें खा खा सकते हैं। बट सबसे बड़ा जो बेस है टू एम्फेसाइज कि सब्जी और फल ज़्यादा ज़रूरी हैं, बाकी का अनाज और दालें उससे कम है। एंड फिर उससे कम में आते हैं milk products. Milk products are essential for all vegetarians. ये एम्फेसिस भी बहुत इंपॉर्टेंट थी और वो एम्फेसिस इसमें दी गई है कि अगर आप वेजिटेरियन हो, और वेजिटेरियन डाइट को लेकर मैंने रिसेंटली वीडियो भी बनाया था कि 10 गलतियां जो वेजिटेरियंस करते हैं जिसके कारण अच्छी भली वेजिटेरियन डाइट अनहेल्दी हो जाती है, वो आप ज़रूर देखिएगा। सो, उसमें मैंने भी एम्फेसाइज किया है आपको कि दूध अगर आप लेते हो, ले पाते हो तो बहुत अच्छा है, बट जैसे जैसे उम्र बढ़ती है दूध नहीं भी ले पाते हैं कई बार, तो कम से कम दही या पनीर का उपयोग ज़रूर करें, ऐसा हमने उसमें भी बताया था। And same thing ICMR is saying. जो हमारे चैनल के दर्शक हैं इतने समय से जो भी चीज़ें देखते आए हैं, एक एक करके ये सब बातें वैसी की वैसी हैं जैसी हमने पहले आपको समझाई थी। So what we have been telling you about is scientifically been backed by ICMR in most of the ways. Non veg protein में इन्होंने बहुत ज़्यादा एम्फेसिस फिश को दिया है। I was surprise because usually I recommend egg more than fish also, but दोनों अच्छे मीट्स हैं। एंड जो red meat and white meat हैं, बाकी चिकन एंड मटन, उन दोनों को कम उपयोग के लिए उन्होंने भी कहा है, but primary importance is egg and fish. इन लोगों ने फिश पे ज़्यादा स्ट्रेस दिया है, but that is fine, that is चलता है, अच्छी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सो, दूसरी चीज़ जो उन्होंने बताई है कि हमारी आज की लाइफस्टाइल में जो सबसे बड़ा डेटा उन्होंने दिया है, अब मेरी पुरानी बातों में मैंने कई बार कहा कि आधी से ज़्यादा बीमारियां तो ये खाने के कारण होती है, इसलिए खाने पर फोकस करना ज़रूरी है। Now they have officially put a figure to it. ICMR के अनुसार 56.4% या 56% के आसपास का नंबर उन्होंने दिया है। इतनी number of diseases is because of food only. So छप्पन परसेंट से ज़्यादा बीमारियां जिनके कारण आगे जाके मौत होती है, ऐसी बीमारियां केवल खाने से संबंधित है। खाने के अलावा बाकी संबंध जैसे टोबैको, शराब और चीज़ें और उन्होंने बताई हैं वो अलग जगह पे, but 56.4 is with these, so importance उसका समझाया गया है। एक और चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी, इन्होंने एक क्लैरिटी लाई है कि microwave cooking and air frying, ये दो चीज़ें थी जिसको लेके समाज में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं। तो इन्होंने वेरी क्लियरली कहा है कि microwave cooking is acceptable, it is not a problem. बस उसमें एक ही चीज़ का ध्यान रखना है जो मैंने भी आपको पहले बताया हुआ है कि प्लास्टिक कंटेनर्स को कभी भी माइक्रोवेव नहीं करना, भले उसमें लिखा हो माइक्रोवेव सेफ, माइक्रोवेव रेजिस्टेंट, कुछ भी लिखा हो, किसी भी प्रकार के प्लास्टिक को माइक्रोवेव में नहीं डालना है। माइक्रोवेव में आप डालेंगे तो कांच के बर्तन ही डालेंगे या इवन स्टील के डाल सकते हो, बट स्टील में वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है। तो सिरेमिक, कांच is the commonest method being used for uh, microwave. You can put steel also, stainless steel आप डाल सकते हो, बट उसमें उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है, it doesn't heat that well. बर्तन ज़्यादा हीट ले लेता है, फूड में हीट कम जाती है।
ऐसा ही एयर फ्राइंग पे दे वेरी क्लियरली सेड कि air frying is a healthier way to fry compare to a deep frying in the oil. In fact उन्होंने ये भी कहा है कि अगर आप फ्राई करते हो तो उस तेल को दोबारा यूज़ नहीं करना है, एक ही दिन के अंदर ख़त्म कर देना है। अगर फ्राई किया हुआ तेल आप खुला छोड़ते हो और दो दिन तीन दिन बाद यूज़ करते हो तो उसमें टॉक्सिन्स बन जाते हैं, जो हमने भी आपको पहले सिखाया हुआ है। ये सब चीज़ें फंडामेंटल चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें हैं जो हर इंसान को वैसे भी पता होना चाहिए। सो प्लीज़ ये जो लिंक है हम आपको डालेंगे इस टॉक में, ये आप भी डाउनलोड करके पीडीएफ फॉर्मेट में ये पूरा चीज़ अपनी लैंग्वेज में पढ़ सकते हैं आप। So please do read all this topic. आगे इसमें और जो थोड़ी चीज़ें उन्होंने बताई हैं कि India में सेंट्रल ओबिसिटी का बहुत ज़्यादा इंसिडेंस है और इस सेंट्रल ओबिसिटी को कम करने के लिए कैलोरीज को उन्होंने स्पेसिफाई किया है कि एक्टिव फिट मेल को 2000 कैलोरी से ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए। इन अ सेडेंटरी मेल 1800 कैलोरीज बहुत हैं। सो वो कैलोरी रेस्ट्रिक्शन का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छी बात है। आई विश कि इन्होंने इंटरमिटेंट फास्टिंग के बारे में भी कहा होता, बट वैसा कुछ स्टेटमेंट दिया नहीं। सॉल्ट को कम करने के लिए उन्होंने भी रिकमेंड किया था, हमने भी आपको हमेशा रिकमेंड किया, अगर आपको पता हो तो दिन भर में सारे सोर्सेज से मिला के तीन ग्राम सॉल्ट से ज़्यादा आपको नहीं खाना है। ये डब्ल्यू एच ओ ने बहुत पहले बोला हुआ था, वो डब्ल्यू एच ओ की उसी गाइडलाइन को ICMR ने यहाँ भी एक्सेप्ट किया है। ऐसे ही जो पानी है, एडिक्वेट पानी पिए, कम से कम दो लीटर पानी सभी पिए, ये ज़रूरी है। आप गर्मियों में तीन लीटर साढ़े तीन लीटर तक भी जा सकते हो। वैसे ही और जो उन्होंने सलाह दी है कि processed food and ultra processed food से दूर रहना है। मतलब क्या, पिज़्ज़ाज, बर्गर्स, मैगी या इस टाइप की जो भी चीज़ बाज़ार से आती है उसको आपने अवॉइड करना है हर कीमत पे। यही चीज़ हमने भी आपको समझाई हुई थी। इन्होंने खाने के लेबल्स पे बहुत ध्यान दिया है। उन्होंने कहा है कि जहाँ भी लो शुगर लिखा हुआ हो वर्ड, ऐसी चीज़ से दूर रहें, क्योंकि जो लो शुगर होती है उसमें फैट बड़े होते हैं। अगर आप देखोगे, अगर आप याद करोगे तो मेरी पुरानी क्लिप अगर ढूंढोगे तो सेम यही चीज़ मैंने बोली हुई है कि जहां आप शक्कर कम करते हो वहां आप दूसरी चीज़ें बढ़ानी पड़ती हैं, टिपिकली फैट बढ़ जाता है। साफ साफ इन्होंने लिखा है कि जूसेस नहीं लेनी चाहिए, जूस की बजाय फल खाइए। साफ साफ उन्होंने लिखा है कि जो भी शुगर कंटेनिंग लिक्विड्स आप बाजार से लेके खरीद रहे हो या घर पे बना रहे हो, that should be avoided as much as possible and maximum one person can have a sugary drink is 150 ml in a day. उसमें भी ये ध्यान रखते हुए कि टोटल अमाउंट ऑफ शुगर जो आपको मिले सारे सोर्सेज से मिला के should be less than 25 grams. मतलब दो साल के बच्चे के लिए तो जीरो शुगर, उसके ऊपर भी किसी भी व्यक्ति को अगर शुगर लेना है तो maximum sugar should be less than 25 gram from all the sources. अब एक एग्जाम्पल के लिए 200 ml का जो कोला का कैन आता है उसमें 30 ग्राम शुगर होता है, और एक जो आपका टेट्रा पैक होता है किसी भी जूस का, आपके फेवरेट जितने भी जूसेस होते हैं समर्स में आजकल वो मैंगो वाले बहुत सारे जूसेस आने लगते हैं, उसमें भी 30 ग्राम के आसपास शुगर होता है।
सो, एक भी पी लिया तो आप कहीं भी और से कुछ भी जरा से भी शुगर नहीं ले सकते हो। इनफैक्ट एक टीस्पून जो कि आप चाय में एक चम्मच डालते हो उसमें पाँच ग्राम शुगर होती है। मतलब सारे सोर्सेज से मिला के कुल पाँच चम्मच शुगर से ज़्यादा आप टीस्पून वाले नहीं ले सकते हो। टीस्पून वाला चम्मच छोटा होता है ना, बड़ा चम्मच मत समझना उसमें। खाना किसमें कुक करें, कितने टेम्परेचर पर कुक करें, इसके लिए भी डिटेल गाइडलाइन उन्होंने दी है। साथ ही साथ कि बर्तन कौन सा यूज़ करें। This is where I think only thing which I have been telling separately on ICMR यहाँ पे अलग बोल रहा है कि मिट्टी का बर्तन बेहतर है, ऐसा ICMR की बॉडी ने लिखा हुआ है कि मिट्टी के बर्तन में अगर आप खाना बनाते हैं तो बेहतर है। सेकंड बेस्ट इज स्टील के बर्तन आपके लिए, और फिर एल्यूमिनियम और बाकी जो आयरन के बर्तन है उसकी कमियां उन्होंने बताई हैं। पर यहाँ पर मैं थोड़ा डिफर करता हूँ। मेरा ये मानना है कि जो मिट्टी के बर्तन हैं वो इसी सॉइल से आ रहे हैं। जब तक सॉइल पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा नहीं था, I think this this was a good strategy. अगर भाई जब आबादी कम थी पुराने ज़माने में मिट्टी के बर्तन से काम अच्छे से हो जाता था एंड मिट्टी प्योर होती थी। अब तो ऐसा है कि कहीं भी आप देखें पेस्टिसाइड्स और टॉक्सिन्स हर जगह सॉइल में जा चुके हैं। तो वैसी सॉइल जिसमें कि पेस्टिसाइड्स गए हुए हैं वो निकाल के आप उस बर्तन से खाना बनाओगे तो ओवरऑल कहीं ना कहीं पे वो पेस्टिसाइड्स भी आपकी बॉडी में जाते रहेंगे। पर्सनली आई वुड से कि अगर मिट्टी में वाले बर्तन को बनाना ही है तो उसमें फिर क्वालिटी स्टैंडर्ड कुछ ना कुछ निकालने चाहिए। ये सर्टिफिकेशन होना चाहिए कि इस मिट्टी में आर्सेनिक, कैडमियम, ये जो टिपिकल टॉक्सिन्स होते हैं वो कितने अमाउंट में है। वैसा कर पाना किसी भी पर्सन के लिए पॉसिबल नहीं है, इसलिए आई वुड से पर्सनली कि आप स्टेनलेस स्टील के बर्तन में बनाओ वो ज़्यादा अच्छा है। बट अगर मिट्टी का ऐसा कोई सर्टिफिकेशन ICMR या कोई भी और बॉडी निकालती है तो I will be very happy कि इस सॉइल में क्योंकि टॉक्सिन्स नहीं है आप ये यूज़ कर सकते हो, ऐसा अगर वो बोलते हैं तो बढ़िया है। सो, ये बातें एक फंडामेंटली कागज़ पे लिखित तौर पे आपके पास हैं, प्लीज़ फॉलो कीजिए। यही चीज़ें हम पिछले डेढ़ साल से इतने वीडियोस में बनाते आ रहे हैं। ये एक पूरा कागज़ पढ़ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। So go through this and please tell me whether you feel it is important for you. Food का आपकी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है और ये चीज़ें आप कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे। अगर ये चीज़ें नहीं कर पाओगे तो मुझे मैसेज ज़रूर भेजिए, मैं आपको थोड़ा और कहीं ना कहीं से किसी तरीके से मोटिवेशन लाने की कोशिश करूँगा। थैंक यू, धन्यवाद।